Welcome back children and greetings from the Orbis School. Hindi की क्लास में आपका फिर से स्वागत है। मुझे आशा है आप सब लोग घर पे ठीक हो और आप अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे हो। आज हम नया व्यंजन सीखने जा रहे हैं और वो नए व्यंजन का नाम है ट। व्यंजन ट। व्यंजन ट शुरू करने से पहले हम पहले जो सीखे हैं, जो कि क वर्ग के व्यंजन और च वर्ग के व्यंजन है, उसका पुनरावर्तन करेंगे। क वर्ग क वर्ग में पांच व्यंजन है, जो कि क की लाइन बोली जाती है। क वर्ग, पांच व्यंजन, क, ख, ग, घ, अंग। क से कबूतर, ख से खत, ग से गदा, घ से घोंसला और अंग से खाली। बच्चों, आपको ताली बजानी है। क वर्ग के बाद में आता है च वर्ग, मतलब च की लाइन, जिसमें पांच व्यंजन होते हैं। च, छ, ज, झ, ञ। च से चप्पल, छ से छापा, ज से जहाज, झ से झुमके और य। य क्या होता है? खाली होता है, उसके लिए कोई भी पिक्चर नहीं होता है। ये व्यंजन एक मात्रा की तरह शब्दों के बीच में नहीं तो शब्दों के अंत में उपयोग किया जाता है, जिसके लिए हम चंद्र बिंदु का उपयोग करते हैं, जैसे कि हमने लास्ट क्लास में सीखा था। अभी हम देखेंगे व्यंजन ट। व्यंजन ट से शुरू होने वाले शब्द और वस्तुओं का अभ्यास करेंगे। ट से टोकरी, ट से टोकरी, टोकरी जिसमें फल फूल रखा जाता है, उसे बोलते हैं टोकरी। और टोकरी शब्द ट से शुरू होता है, ट से टोकरी। उसके बाद में ये होती है टहनी। टहनी मीन्स ये जो छोटी छोटी डालियाँ होती है जिसके ऊपर पत्ते और फूल आते हैं, उसे बोलते हैं टहनी। और ये टहनी शब्द है वो ट से शुरू होता है, ट से टहनी। उसके बाद में ये क्या है? टंकी। घर में पानी कैसे आता है? नल से। नल में पानी कैसे आता है? टंकी से। और वो टंकी कहाँ होती है? घर के ऊपर। अगर आप बड़ी बिल्डिंग में रह रहे हो तो लास्ट जो आपका टेरेस होता है उधर ये रखी जाती है। इसमें पानी स्टोर करते हैं। और ये जो शब्द है वो ट से शुरू हो, शुरू होता है, ये क्या है? ट से टंकी। उसके बाद में ये क्या है? छोटा घोड़ा। हमने वो कविता सुनी है ना, घोड़ा मेरा सरपट दौड़ा। हाँ, ये छोटा छोटा घोड़ा है। और छोटे घोड़े को क्या बोलते हैं? टट्टू। ट से टट्टू। बच्चों आपको दोहराना है, ट से टट्टू। उसके बाद में ये क्या है? टोली, टुकड़ी, अ ग्रुप ऑफ पीपल। जब भी सब लोग एक साथ में जमा होते हैं, एक ग्रुप बनाते हैं और बात करते हैं, उसे क्या बोलते हैं? टुकड़ी। आप फ्रेंड्स फ्रेंड्स जब साथ में मिलते हो तो ऐसे ग्रुप बना के बातें करते हो, बन करते हो ना? हाँ, वही है। ट से टोली, नहीं तो ट से टुकड़ी। बच्चों आप सोच रहे होगे कि ये दोनों पिक्चर में क्या दिख रहा है, ये तो कोई फेस्टिवल है। देखो देखो देखो, फर्स्ट जो पिक्चर है इसके अंदर ये लड़का है और ये लड़के के सर पे कुछ रेड कलर का दिख रहा है, लाल कलर का दिख रहा है। वो क्या है? वो है टीका। क्या है? टीका। और ये लड़की ये लड़के को भी टीका लगा रही है। कोई भी पूजा नहीं तो कोई भी फेस्टिवल पे सर पे जो लगाते हैं लाल कलर का डॉट, उसे टीका बोलते हैं। ट से टीका, ट से टीका। और ये क्या है? अरे बाप रे, यहाँ तो सब जगह पानी पानी है, परंतु ये बीच में क्या है? आजू बाजू सब जगह पानी है और बीच में जमीन दिख रही है। इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं आइलैंड, मतलब पूरे समंदर के बीच में ऐसी जमीन जिसके ऊपर हम रह भी सकते हैं और पौधे भी उगते हैं। इसको हिंदी में बोलते हैं टापू। ट से टापू। बच्चों आपको दोहराना है, ट से टापू। बच्चों देखो ये बच्चे कितने नज़दीक बैठे हैं टीवी के, ये बहुत गलत बात है। ऐसे हमको टीवी के सामने इतना नज़दीक बैठ के नहीं देखना है। बच्चे हिल भी नहीं रहे हैं, ऐसे सर ऊपर करके एकदम से देख रहे हैं। इसको क्या बोलते हैं? टुकुर टुकुर के देखना, ऐसे एक ही नज़र देखना, ऐसे पलक भी नहीं झपकाना। तो क्या होता है वो? ट से टुकुर टुकुर देखना। समझा? ये गलत बात है बच्चों, आपको टीवी के सामने ऐसे नहीं बैठना है। देखो उनका बैक भी स्ट्रेट नहीं है, वो लोग जल्दी बूढ़े हो जाते हैं, वो जैसे जो टीवी के सामने ऐसे बैठते हैं। तो ये गलत चीज़ है, आपको ये नहीं करना है। बट हमने ये शब्द नया सीखा, ट से टुकुर टुकुर देखना।
बच्चों, ये वेजिटेबल है। यस, कौन सा वेजिटेबल है? टमाटर। ट से टमाटर। बच्चों, आपको दोहराना है। ट से टमाटर। मुझे आशा है आपको Vyanjan ट से शुरू होने वाले सभी शब्द और वस्तुएं समझ में आई होगी। आपको इसको बार-बार देखना है और बार-बार दोहराना है। धन्यवाद।